हम पढ़ रहे हैं कक्षा सात का विज्ञान विषय का अध्याय चार, ऊष्मा। बच्चों, इस पाठ को पिछले वीडियो में हमने कंप्लीट कर लिया था और हमने ये अच्छे से समझ लिया था कि किस तरह से तापमापी की सहायता से विभिन्न वस्तुओं का ताप ज्ञात किया जा सकता है। इसी के साथ साथ बच्चों, हमने ये भी समझा था कि ऊष्मा का संचरण, चालन, संवहन और विकिरण के द्वारा किस प्रकार से होता है। बच्चों, इस भाग में करेंगे हम इस पाठ के अभ्यास प्रश्न जो कि हमारी पाठ्य पुस्तिका में दिए गए हैं। तो बच्चों, जल्दी से अपने कॉपी और पेन लेकर तैयार हो जाइए। चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है बच्चों कि प्रयोगशाला तापमापी तथा डॉक्टरी थर्मामीटर के बीच समानताएं तथा अंतर लिखिए। बच्चों, इन दोनों के बीच में हमें समानता भी बतानी है और अंतर भी बताना है। तो बच्चों, सबसे पहले हम देखते हैं कि इसमें क्या-क्या समानता होती है। तो बच्चों, ये जो दोनों ही थर्मामीटर हैं किसके बने होते हैं? कांच की पतली नली के बने होते हैं और दोनों में ही इस नली के एक सिरे पर क्या लगा होता है बच्चों? बल्ब लगा होता है। बच्चों, इन दोनों थर्मामीटर में किसका प्रयोग होता है? पारे का प्रयोग किया जाता है। तो बच्चों, ये हो गई इन दोनों के बीच में समानता। अब देखते हैं हम कि इन दोनों में क्या-क्या अंतर होते हैं। तो बच्चों, जो प्रयोगशाला तापमापी होता है इसका परिसर कितना होता है? माइनस दस डिग्री सेल्सियस से एक सौ दस डिग्री सेल्सियस से होता है। जबकि जो डॉक्टरी थर्मामीटर है इसका परिसर कितना होता है बच्चों? पैंतीस डिग्री सेल्सियस से बयालीस डिग्री सेल्सियस होता है। बच्चों, जो हमारा प्रयोगशाला थर्मामीटर है इसका प्रयोग हम किसके लिए करते हैं? विभिन्न वस्तुओं का ताप ज्ञात करने के लिए करते हैं। जबकि डॉक्टरी थर्मामीटर का उपयोग मानव शरीर का ताप ज्ञात करने के लिए किया जाता है। इसी प्रकार बच्चों, जो प्रयोगशाला तापमापी है इसके अंदर विभंग या किंक नहीं होता है, जबकि डॉक्टरी तापमापी के अंदर विभंग पाया जाता है, जो क्या करता है? पारे के तल को अपने आप नीचे गिरने से रोकता है। तो बच्चों, ये हो गए प्रयोगशाला तापमापी और डॉक्टरी थर्मामीटर में समानता और अंतर। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। नेक्स्ट है ऊष्मा चालक तथा ऊष्मारोधी प्रत्येक के दो उदाहरण दीजिए। तो बच्चों, ऊष्मा चालक कौन होती है? अधिकांश धातुएं जो होती है वो ऊष्मा के चालक होती है। तो उदाहरण हो जाएंगे बच्चों इसके एल्यूमिनियम और लोहा। जबकि यदि हम ऊष्मारोधी पदार्थों की बात करें तो कौन कौन हो जाएंगे? लकड़ी और प्लास्टिक। इनमें से होके ऊष्मा प्रवाहित नहीं हो पाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं बच्चों, अगला प्रश्न है रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यहाँ पर बच्चों हमें कुछ रिक्त स्थान दिए गए हैं जिन्हें हमें सही शब्दों से पूरा करना है। तो पहला कथन है कोई वस्तु कितनी गर्म है इसकी जानकारी डैश द्वारा प्राप्त होती है। तो बच्चों किसके द्वारा प्राप्त होती है? इसकी जानकारी हमें इसके ताप के द्वारा प्राप्त होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है उबलते हुए पानी का ताप डैश तापमापी से नहीं मापा जा सकता। तो बच्चों किसके द्वारा नहीं माप सकते इसका ताप? डॉक्टरी तापमापी के द्वारा हम नहीं माप सकते हैं। किसके द्वारा मापेंगे? इसके लिए हम प्रयोग करेंगे प्रयोगशाला तापमापी का। नेक्स्ट है ताप को डिग्री किसमें मापते हैं बच्चों? सेल्सियस में मापते हैं। तो क्या आ जाएगा बच्चों यहाँ पर? इस ताप को हम डिग्री सेल्सियस में मापते हैं, जिसे हम किसी क्या भी लिख सकते हैं बच्चों, इस तरह से हम डिग्री सेल्सियस भी लिख सकते हैं। नेक्स्ट है, बिना किसी माध्यम द्वारा ऊष्मा स्थानांतरण के प्रक्रम को डैश कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? जिसमें किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है तो उसे हम विकिरण कहते हैं। इसके लिए बच्चों किसी भी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है और ऊष्मा का स्थानांतरण यहाँ पर हो जाता है। नेक्स्ट है, स्टील की एक ठंडी चम्मच गर्म दूध के प्याले में रखी गई है, यह अपने आप दूसरे सिरे तक ऊष्मा का स्थानांतरण डैश प्रक्रम के द्वारा करेगी। तो बच्चों स्टील क्या है? एक धातु है और धातु में ऊष्मा का स्थानांतरण कौन से प्रक्रम के द्वारा होता है बच्चों? चालन के द्वारा होता है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? यहाँ पर ऊष्मा का स्थानांतरण किसके द्वारा होगा? चालन के द्वारा होगा। नेक्स्ट है, हल्के रंग के वस्त्रों की अपेक्षा डैश रंग के वस्त्र ऊष्मा का अधिक अवशोषण करते हैं। कौन से वस्त्र करते हैं बच्चों? गहरे रंग के वस्त्र। तो क्या आ जाएगा यहाँ पर? गहरे गहरे रंग के वस्त्र क्या करेंगे? ऊष्मा का अवशोषण अधिक करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, कॉलम ए में दिए गए कथनों का कॉलम बी के शब्दों से मिलान कीजिए। बच्चों यहाँ पर हमें कुछ कथन दिए गए हैं और कॉलम बी में कुछ शब्द दिए गए हैं जिनका हमें सही मिलान करना है। तो पहला कथन है बच्चों, थल समीर के बहने का समय। तो बच्चों थल समीर कब बहती है? रात के समय बहती है। नेक्स्ट है, समुद्र समीर के बहने का समय। तो बच्चों समुद्र समीर कब बहता है? दिन में बहता है। नेक्स्ट है, गहरे रंग के कपड़े पसंद करने का समय। तो बच्चों गहरे रंग के कपड़े हम कब पसंद करते हैं? सर्दियों के अंदर करते हैं। जबकि हल्के रंग के कपड़े पसंद करने का समय कौन सा है बच्चों? गर्मियाँ। गर्मियों में हम हल्के रंग के कपड़े पहनना पसंद करते हैं क्योंकि ये हमें क्या करते हैं? ठंडा का अनुभव कराते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, सर्दियों में एक मोटा वस्त्र पहनने की तुलना में उसी मोटाई का कई परतों का बना वस्त्र अधिक उष्णता क्यों प्रदान करता है? व्याख्या कीजिए। तो बच्चों यहाँ पर हमने पढ़ा था कि एक मोटे कंबल की बजाय यदि हम दो पतले कंबल ओढ़ लें तो हमें उष्णता का अनुभव अधिक होता है, क्योंकि क्या होता है, इन दोनों के बीच में वायु फंस जाती है, ट्रैप हो जाती है और वायु कैसी होती है? ऊष्मा की कुचालक होती है। तो ये हमारे शरीर की जो गर्मी है उसे बाहर नहीं जाने देती है, तो इसीलिए हमें यहाँ पर उष्णता का अनुभव अधिक होता है। तो क्या लिखेंगे बच्चों हम यहाँ पर कि सर्दियों में एक मोटा वस्त्र पहनने की तुलना में उसी मोटाई का कई परतों का बना वस्त्र अधिक उष्णता प्रदान करता है। क्यों? क्योंकि इसकी जो परतें हैं उनके मध्य में वायु फंस जाती है, ट्रैप हो जाती है और ये वायु क्या करती है? शरीर की ऊष्मा को ठंडे प्रवेश परिवेश की ओर विकिरित होने से रोकती है, यानी कि ऊष्मा जो है वो हमारे शरीर से बाहर वायुमंडल में नहीं जा पाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, चित्र को देखकर अंकित कीजिए कि कहाँ कहाँ चालन, संवहन तथा विकिरण द्वारा ऊष्मा स्थानांतरित हो रही है। तो बच्चों चित्र में यदि हम देखें तो यहाँ पर चालन, संवहन और विकिरण तीनों ही विधियों के द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण हो रहा है। तो बच्चों ये जो धातु का बर्तन है इसके अंदर क्या हो रहा है? चालन हो रहा है। जबकि जो इसमें जल है तो जल किस प्रकार से गर्म होगा? संवहन के द्वारा। बच्चों ये जो बर्नर जल रहा है यहाँ पर, तो क्या होगा, इसका जो आसपास का परिवेश है वो गर्म हो जाएगा। तो वहां पर ऊष्मा का स्थानांतरण किसके द्वारा हो रहा है, विकिरण के द्वारा हो रहा है। तो बच्चों हम लिख सकते हैं कि चालन किसमें हो रहा है, धातु के बर्तन में, और संवहन किसमें होगा, पानी के अंदर। जबकि बच्चों विकिरण क्या हो रहा है कि बर्नर के द्वारा परिवेश में जो ऊष्मा स्थानांतरित हो रही है, किसके द्वारा हो रही है, वो विकिरण के द्वारा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, गर्म जलवायु के स्थानों पर यह परामर्श दिया जाता है कि घरों की बाहरी दीवारों पर श्वेत यानी कि सफ़ेद पेंट किया जाए, व्याख्या कीजिए। तो बच्चों यहाँ पर हम समझ सकते हैं कि गर्मियों में हम कैसे रंग के वस्त्र पहनते हैं, हल्के रंग के वस्त्र पहनते हैं। तो ये क्या करते हैं, ऊष्मा को अधिक अवशोषित नहीं करते हैं और इसीलिए क्या होता है, हमें ठंडक का अनुभव होता है। तो वही बात यहाँ पर भी लागू होती है। तो क्या लिखेंगे बच्चों हम यहाँ पर कि गर्म जलवायु के स्थानों पर घरों की बाहरी दीवारों पर श्वेत पेंट कराने का परामर्श दिया जाता है, क्योंकि जो श्वेत रंग होता है ये ऊष्मीय विकिरणों के अधिकांश भाग को परावर्तित कर देता है और इसीलिए क्या होगा, जो घर की दीवारें हैं वो कम गर्म होती है। तो इसीलिए क्या सलाह दी जाती है कि इनके ऊपर सफ़ेद रंग का पेंट करवाया जाए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है बच्चों, 30 डिग्री सेल्सियस के एक लीटर जल को 50 डिग्री सेल्सियस के एक लीटर जल के साथ मिलाया गया, मिश्रण का ताप होगा। तो बच्चों यहाँ पर हम समझ सकते हैं कि जो 30 डिग्री सेल्सियस वाला जल है ये थोड़ा गर्म होगा, जबकि जो 50 डिग्री सेल्सियस वाला जल है ये क्या होगा, थोड़ा ठंडा होगा। तो जो मिश्रण का तापमान है वो कितना होगा बच्चों, 30 डिग्री सेल्सियस तथा 50 डिग्री सेल्सियस के बीच का होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, 40 डिग्री सेल्सियस ताप की लोहे की किसी गोली को कटोरी में भरे 40 डिग्री सेल्सियस ताप के जल में डुबोया गया, तो इस प्रक्रिया में ऊष्मा, बच्चों विकल्प हमें दिए हैं, लोहे की गोली से जल की ओर स्थानांतरित होगी। दूसरा है, न तो लोहे की गोली से जल की ओर और न ही जल से लोहे की गोली की ओर स्थानांतरित होगी। नेक्स्ट है बच्चों, जल से लोहे की गोली की ओर स्थानांतरित होगी। और अगला दिया है, दोनों के ताप में वृद्धि कर देगी। तो बच्चों सही विकल्प क्या हो जाएगा यहाँ पर कि न तो ऊष्मा लोहे की गोली से जल की ओर और न ही जल से लोहे की गोली की ओर स्थानांतरित होगी, क्योंकि हमने पढ़ा था बच्चों जो ऊष्मा स्थानांतरित हो रही है ये किससे होती है बच्चों, गर्म से ठंडे की ओर होगी, यानी कि अधिक ताप से कम ताप की ओर होगी। लेकिन यहाँ पर दोनों का ही ताप कितना है बच्चों, समान है, चालीस डिग्री सेल्सियस है। तो यहाँ पर ऊष्मा का स्थानांतरण नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, लकड़ी की एक चम्मच को आइसक्रीम के प्याले में डुबोया गया है, इसका दूसरा सिरा, विकल्प दिए बच्चों, चालन के कारण ठंडा हो जाएगा, संवहन के कारण ठंडा हो जाएगा, नेक्स्ट है विकिरण के कारण ठंडा हो जाएगा, और अगला विकल्प दिया है ठंडा नहीं होगा। तो बच्चों चम्मच कैसी है हमारी, लकड़ी की है, तो बच्चों इस लकड़ी के अंदर ऊष्मा का स्थानांतरण नहीं होगा, तो ये ठंडी नहीं होगी। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा कि ठंडा नहीं होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, स्टेनलेस इस्पात की कढ़ाई में प्राय कॉपर की तली लगाई जाती है, इसका कारण हो सकता है। बच्चों आपने देखा होगा कि जो स्टील की कढ़ाई होती है उसमें नीचे जो है वो तांबे की तली लगाई जाती है। तो बच्चों क्यों लगाते हैं, यहाँ पर हमें विकल्प दिए गए हैं कि तांबे की तली कढ़ाई को अधिक टिकाऊ बना देती है। नेक्स्ट है, ऐसी कढ़ाई देखने में सुंदर लगती है। अगला विकल्प दिया है स्टेनलेस इस्पात की अपेक्षा तांबा ऊष्मा का अच्छा चालक है। और आखिरी विकल्प दिया है बच्चों, स्टेनलेस इस्पात की अपेक्षा तांबे को साफ करना अधिक आसान है। तो बच्चों सही विकल्प क्या हो जाएगा कि जो स्टेनलेस स्टील है इसकी अपेक्षा तांबा ऊष्मा का अधिक चालक होता है, अच्छा चालक होता है। तो इसीलिए कढ़ाई कैसी हो जाएगी हमारी, फटाफट से गर्म हो जाएगी। इसलिए क्या कर देते हैं कि जो हमारी स्टील की कढ़ाई है उसमें कॉपर की तली लगा दी जाती है। तो बच्चों यहाँ पर हमारे अभ्यास प्रश्न कंप्लीट होते हैं। इसी के साथ साथ बच्चों हमारा ये पार्ट भी यहाँ पर कंप्लीट होता है। मुझे उम्मीद है कि इन अभ्यास प्रश्नों को आपने अच्छे से समझा होगा और अपनी कॉपी में नोट भी कर लिया होगा। तो बच्चों मिलेंगे हम अगले वीडियो में अगले पार्ट के साथ। तब तक आप पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद।